वेल्कम तो माई यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहें चले शुरू करते हैं पहला कोश्चन है जो डियाग्राम बना हुँ है क्या रिप्रिक्ट कर रहा है तो इसमें हम दों देख सकते हैं कि इसमें आको बाहर की तरफ है तो यह एक है अगला कोश्चन है अगला कोश्चन है रिपल फैक्टर और हाफ एक्टिपार इस आप्शन है 0.48 1.21 0.37 2.41 इसका स साही अंशर और हाप्शन है लाइक्तिक्ल एनर्जी को इसकी लाइक्टिकल इनर्जी में कनवर्ट करता है अगला कोशन, इनने से कौन सा सिंबलरर डायोड का सिंबल है? आप देख सकते हैं, खाली एक ही सिंबल यह बारा जो छो लें, यहीं बाराइक्टर डायोड का सिंबल है, बाकि सारे ऑप्शन गलगती हैं. अब देखते हैं अगला कोशन, अगला कोशन है, सब्सक्राइब करता है इसका मतलब वहां पर इन मोबाइल चार्जेज अगला कोशन नेखते हैं इसका सही अंसर है ओपें सर्किट हमको पता है कि प्ये जंक्षिए इसलिए वह ओपें सर्किट की करा है अगला कोशन है फिंग कर भी एफने प्लाईंट्य पहरी का हमें से फारे में इस बर्टाइक वेपम सनल उन ही है और दि वोने प्लाइट श़़वmus से सथे आपको है में उनल भाईर्क्टाइब का अगाँ कर शौआ है अगाले कोश्चन है अग्या है lub को अगला कोशन देते हैं अगला कोशन है डिपलेशन लेयर का क्यों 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 होती है ऑप्षिन में आपका दिफ्उजर्ण ओंजर्ण जिफ्उजर्ण ग्री आइक्टॉंस जब भी क्योंकि ओल्स टीवर नेगर्टिव एट्री इत्री तरफाते हैं इसी डिए हमाइई डिपलेशन लेयर क्रेट होती है तो इसका सही आंसर है diffuse one of majority charges अगला कोश्चन है infrared LED is lubricated from option है arsenic, gallium arsenide, phosphide की arsenic, gallium, phosphide इसका सही आंसर है arsenic, gallium, phosphide अगला कोश्चन है rectifier instrument indicates rectifier instrument कि I indicate कब साय है RMS value, peak value, average value की ना ना पोगो इसका सही आंसर है rectifier instrument RMS value को I indicate होता है आपको ये वीडियो कैसी लेगी हमें जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो अच्छी लेगी है तो like का बटन दबाएं अगर अभी तब आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भी सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी आने वारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती है तब तक के लिए कुछ लूक